बहुत बहुत स्वागत है दर्शकों आपका इस कार्यक्रम में। आज दो खबरें सुर्खियों में है। एक तो ये कि Joe_Biden ने RSS_link वाले अफसरों को अपनी टीम से हटा दिया है, यानी अपनी टीम में उन्हें जगह नहीं दी है। दूसरी सुर्खी ये है कि कल रात को किसान आंदोलन में किसानों ने एक शार्प शूटर को पकड़ा और पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया, लेकिन इसके पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में शार्प शूटर ने बताया कि उसे आतंक फैलाने के लिए, यानी कि किसान आंदोलन में गड़बड़ी पैदा करने के लिए भेजा गया था, उसकी पूरी टीम को भेजा गया था। तो अब हम बात करेंगे कि ये दोनों खबरें आखिर किस तरह से लिंक करती हैं एक दूसरे को। Joe_Biden ने अपने शपथ ग्रहण वाले भाषण में साफ कह दिया था कि विभाजनकारी, धार्मिक भेदभाव, नस्ल भेद को खारिज किया जाएगा। इसके बाद अगली कार्रवाई जो उन्होंने की वो ये कि RSS_link वाले अफसरों को अपनी टीम में जगह नहीं दी, यानी उन्हें हटा दिया। उनके शपथ से पहले जो हुआ वो आप जानते ही हैं कि कैसे ट्रंप ने लोगों को भड़काया और उनके समर्थकों ने दंगा किया। हम ये भी देख चुके हैं कि किस तरह ट्रंप आम लोगों के लिए नहीं बल्कि कुछ खास अमीरों के लिए काम कर रहे थे। जॉर्ज फ्लॉयड के साथ जो कुछ हुआ, यानी कि जातिगत अत्याचार, भी उसी दौर की खबर है। अब भारत की बात करें तो दिल्ली दंगे भड़काने वाला भी बीजेपी नेता ही है और सीएए आंदोलनकारियों पर पिस्तौल तानने वाला भी अंत में बीजेपी में शामिल हो गया। अब किसान आंदोलन में आतंक फैलाने को नियुक्त ये शार्प शूटर, अब arnab चैट मामले को भी इससे अलग नहीं किया जा सकता। अब ये एंकर बीजेपी RSS का सपोर्टर है और बीजेपी RSS लीडर भी इस एंकर के सपोर्टर हैं। चैट में खुलासा हुआ कि आतंकी घटना इसी ग्रुप द्वारा प्रायोजित थी और फिर यही ग्रुप नमस्ते ट्रंप करता है और इसके लीडर ट्रंप का चुनाव प्रचार करते हैं। इस ग्रुप के लोग ट्रंप की जीत के लिए पूजा पाठ हवन भी करते हैं। ट्रंप भी RSS सपोर्टर हैं, जिसने कुछ मुट्ठी भर बिजनेसमैन के लिए देश की जनता के हितों को ताक पर रख दिया था। यहाँ भी RSS किसानों के खिलाफ कानून बनवा रहा है। Joe_Biden ने कहा कि अब आम लोगों की सुनी जाएगी। इसका मतलब साफ है कि ट्रंप कार्यकाल में आम लोगों की नहीं सुनी जाती थी। तो बाइडेन द्वारा RSS के लिंक के अफसरों को हटाना और किसान आंदोलन में दंगा कराने के लिए शार्प शूटर को भेजना। ये भी देखेंगे कि बीजेपी नेताओं का ट्विटर पर लगातार धमकी देना या बीजेपी से जुड़े हुए लोगों का किसान आंदोलन को लेकर यूं टिप्पणी करना, साथ ही इस अखबार का ये लिखना कि 26 जनवरी की परेड पर आतंकवादी हमला होने की संभावना है और दूसरी ओर इस शार्प शूटर का इस आंदोलन में इस तरह से घुसना और फिर पुलिस द्वारा पकड़े जाने के बाद अपना बयान बदलना, तमाम सारी बातें हैं जो इन खबरों का विश्लेषण करने के लिए हमें प्रेरित करती हैं और इन खबरों का आपस में संबंध बताती हैं।
दो जगह पे हथियार दिए हैं। एक एक माखन बुक के पास और दूसरा वो गली में। ठीक है, हमारा प्लान ये था कि जो ये होगी, जैसे छब्बीस तारीख को पढ़ने की कोशिश करेंगे पहले जो वो पहले
ये सब कुछ किसी साजिश का हिस्सा लगता है, जिसकी पुष्टि arnab whatsapp_chat ने पहले ही कर दी है।
दो जगह पे हथियार दिए हैं।
किसानों द्वारा पकड़े गए शार्प शूटर ने प्रेस के सामने कहा था कि उसकी टीम दंगा कराने और नेताओं पर गोली चलाने के लिए प्लांट की गई है।
एक एक माखन बुक के पास और दूसरा वो गली में। ठीक है, हमारा प्लान ये था कि जो
किसानों ने उसे पुलिस के हवाले कर दिया। अब पुलिस के हवाले होने के बाद उस व्यक्ति ने वीडियो जारी करके कहा है कि उसने झूठा बयान दिया था। अब सवाल ये है कि उसने झूठ कब बोला, तब या अब?
इसमें और चौथा प्लान जो छब्बीस तारीख को जो रैली होगी उसमें से आधी जो छब्बीस तारीख को होगी उसमें से आधे लोग घर के होंगे जो पुलिस की वर्दी में होंगे इनको तितर बितर करने के लिए। और जो चौबीस तारीख से है चार चार लोगों को
कोई आराम से आराम से आराम से आराम से।
स्टेज पे जो चार लोग होंगे।
जो स्टेज पे चार लोग होंगे उनको शूट करने का प्रोग्राम वो है। चार लोगों की फ़ोटो दे दी गई है।
अभी तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही कर लें, तुरंत सब्सक्राइब करें और अगर आप सब्सक्राइब कर चुके हैं तो इस खबर को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाने में हमारी मदद करें, शेयर करें।